Hi everyone, welcome back और फिर से कुछ स्वागत है एक न्यू वीडियो में। दोस्तों, जैसे आपको पता है कि Tata Steel TRADE APPRENTICE 2022 का यहाँ पे नोटिफिकेशन आ चुका है और आज है लास्ट डेट अप्लाई करने का। तो जितने भी विद्यार्थी अभी तक अप्लाई नहीं किए हो तो प्लीज़ अप्लाई कर लीजिए, आप लोगों के पास गोल्डन चांस है, इस बार आप लोग क्रैक कर सकते हो ईजिली से TATA STEEL TRADE APPRENTICE 2022। तो दोस्तों, एग्जाम में बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है, तो उसको देखते हुए हर एक टॉपिक को कवर करें जिससे आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसीलिए हर एक वीडियो को देखा कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन को ऑन कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट, तो ही हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच पाएगा। दोस्तों, जैसे आपको पता है कि चाहे कोई भी एग्जाम हो, TATA STEEL के एग्जाम, हर एक एग्जाम आप उठा के देखोगे तो गेम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हाल ही में आप लोगों का कॉमनवेल्थ गेम हुआ 2022 का, तो उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना आज हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि एक तो करंट से हो जाता है ये, और साथ साथ ये आप लोग जीके में भी आ जाएगा और स्पोर्ट्स से भी रिलेटेड है। तो हर एक एंगल से ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हो सकता है दोस्तों आप लोग को दो क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछ दे या एक क्वेश्चन पूछा तो जा ही सकता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आप लोग का काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक या दो नंबर भी काफ़ी अहमियत रखता है आपके जब भी आपका मेरिट बनता है तो, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। एक एक वीडियो देखिएगा, एक एक क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, क्योंकि एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा, इसलिए वीडियो पर लास्ट तक वॉच कीजिएगा। तो देख लीजिएगा, पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, जो कॉमनवेल्थ गेम 2022 में कितने देशों ने हिस्सा ले रहे थे, ठीक है, टोटल कितने कंट्री ने यहाँ पे हिस्सा लिया कॉमनवेल्थ गेम 2022 में, ये क्वेश्चन आप लोग से पूछा जा सकता है। तो याद रख लीजिएगा टोटल 76 देश, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट है कि 76 देशों ने हिस्सा लिया किसमें, तो कॉमनवेल्थ गेम 2022 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल किस देश ने जीता? सबसे ज़्यादा यहाँ पे गोल्ड मेडल किस देश ने जीता दोस्तों, तो याद रख लीजिएगा ऑस्ट्रेलिया ने। किसने जीता, तो ऑस्ट्रेलिया ने। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन पूछा कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में सबसे ज़्यादा मेडल किस देश ने जीता? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रख लीजिए ये भी आपका ऑस्ट्रेलिया ने ही जीता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, देख लीजिएगा। देखिए आगे बढ़ते हैं कि देखिए कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भारत ने कुल कितने पदक जीते, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं यहाँ पे आपका कॉमनवेल्थ गेम 2022 में। तो याद रख लीजिएगा टोटल भारत ने यहाँ पे आपका जो मेडल जीते हैं वो है आपका 61, ठीक है, याद रख लीजिएगा 61 टोटल मेडल जीते हैं, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट है साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 5। दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है आप लोगों को तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर किया कीजिए अपने दोस्तों के साथ, व्हाट्सएप ग्रुप या Telegram ग्रुप जो भी आपके पास है, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन को जरूर ऑन कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं। अब बात करते हैं भारत ने टोटल कितने गोल्ड मेडल जीते हैं, तो याद रख लो टोटल 22 गोल्ड मेडल इस बार भारत ने लाया है, ठीक है, कितना 22, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर, देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा कि कॉमनवेल्थ गेम दो हज़ार बाईस में महिला हॉकी में भारत को कौन सा पदक मिला, भारतीय महिला हॉकी ने भारत को कौन सा पदक दिलाया है, ठीक है, इस पर कॉमनवेल्थ गेम में, तो याद रख लीजिए ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, देख लीजिएगा अगला क्वेश्चन है कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में पुरुष हॉकी ने भारत को कौन सा मेडल दिलाया है। एक तो हो गया बात करिए हम लोग महिला हॉकी के, अब बात करते हैं पुरुष हॉकी में, ठीक है। तो पुरुष हॉकी में बात करें तो आपका सिल्वर मेडल दिलाया है, कौन सा सिल्वर मेडल, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है कि इस बार कौन सा खेल पहली बार कॉमनवेल्थ गेम 2022 में शामिल किया गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, ठीक है, तो याद रख लीजिएगा पहली बार आपका महिला क्रिकेट टीम को यहाँ पे, महिला क्रिकेट को यहाँ पे शामिल किया गया, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दोस्तों हो सकता है आप लोगों से स्पोर्ट्स से रिलेटेड और एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। हो सकता है नीरज चोपड़ा का आप लोगों को फिगर दिया रहेगा और पूछा जा सकता है कि आप लोग ये जो ये खिलाड़ी ये किस खेल से संबंधित करता है, ठीक है, तो वो भाला फेंक खेल से संबंधित रखते हैं, याद रख लीजिएगा। फिगर से रिलेटेड आप लोगों को एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, तो जितने भी इंपॉर्टेंट स्पोर्ट पर्सन है उन लोगों का उन लोगों का फेस आप लोग को याद रखना होगा, ठीक है, एक क्वेश्चन आप लोग से पूछा जा सकता है, अगले बार पूछा था, ठीक है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा कि भारत ने सबसे ज़्यादा मेडल किस खेल में हासिल किया है, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो याद रख लीजिएगा आपको रेसलिंग ने काफ़ी ज़्यादा मेडल जीता, भारत ने सबसे ज़्यादा मेडल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि भारत को वेट लिफ्टिंग में कुल कितने पदक मिले हैं, ठीक है, वेट लिफ्टिंग में भी अच्छा खासा इस बार भारत ने पदक लाया था, तो याद रख लीजिएगा आपका टोटल दस पदक लाया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर इलेवन पूछा कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 का आयोजन कहाँ हुआ, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो याद रख लीजिएगा बर्मिंघम में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर चलते हैं। पूछा कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 खत्म होने पर भारत मेडल टेली में कौन सा स्थान पर रहा, ठीक है, भारत का स्थान कितने नंबर पर था, ठीक है, जब कॉमनवेल्थ खत्म हो गया, ठीक है, तो याद रख लीजिए चौथे स्थान पर भारत था, ठीक है, इस बार काफ़ी ज़्यादा भारत ने इंप्रूव किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देख लीजिएगा अगला क्वेश्चन पूछा कि कॉमन कॉमनवेल्थ गेम 2022 में कुश्ती में भारत का पहला पदक किसने दिलाया था, कुश्ती में पहला पदक भारत को किसने दिलाया था, ठीक है, याद रख लीजिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, तो अंशु मलिक ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हो सकता है दोस्तों आप लोग से अंशु मलिक का भी फिगर दे दिया यहाँ पे और पूछे कि ये कौन खेल से बिलोंग करती है, तो याद रख लीजिएगा कुश्ती से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर पूछ रहा है कि कॉमनवेल्थ गेम में भारत के जेरेमी लाल लाल रिनुंगा को कौन सा मेडल जीता, ठीक है, जेरेमी लाल रिनुंगा, ठीक है, जेरेमी, देखिए नाम थोड़ा है याद रख लीजिएगा, जेरेमी लाल रिनुंगा ने कौन सा मेडल जीता, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आप लोग से, ठीक है।
तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो गोल्ड मेडल, ठीक है। कॉमनवेल्थ गेम में कौन सा मेडल जीता? तो गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर चलते हैं। पूछ रहा है कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में मीराबाई चानू ने कौन सा मेडल जीता? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मीराबाई चानू याद रख लीजिएगा। इनका भी फिगर देखिए आप लोग से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मीराबाई चानू कौन खेल से संबंधित है, ठीक है। तो मीराबाई चानू ने कौन सा मेडल जीता है, ठीक है, पता है तो फटाफट कमेंट कीजिएगा। तो याद रख लीजिए गोल्ड मेडल जीता, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सिक्सटीन की ओर चलते हैं, ठीक है। पूछ रहा है आपका कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में वेट लिफ्टिंग में देखिए बिंदिया रानी, ठीक है, कौन से बिंदिया रानी ने भारत के लिए कौन सा पदक जीता, ठीक है। बिंदिया रानी को एक बार देख लीजिएगा, इससे इसका भी फिगर दिखा के आप लोग से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। बिंदिया रानी ने कौन सा पदक जीता है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, तो याद रख लीजिएगा सिल्वर मेडल, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे पूछा कि भारत भारतीय भारोत्तोलक, ठीक है, गुरुराज पुजारी ने बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम 2022 में इकसठ किलोग्राम फाइनल में कौन सा पदक जीता, ठीक है। इन्होंने कितना किलो का उठाया था? इकसठ किलोग्राम, इन्होंने सिक्सटी वन के जी इन्होंने उठाया था, ठीक है, सिक्सटी वन के जी, ठीक है। तो इसने कौन सा मेडल जीता है, ठीक है, तो याद रख लीजिएगा इन्होंने कांस्य पदक जीता, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में संकेत सरंगन ने भारोत्तोलन में कौन सा पदक जीता है, ठीक है, संकेत सरगन ने, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18, तो याद रख लीजिएगा सिल्वर मेडल, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में पहलवान बजरंग पुनिया ने भारत को कौन सा मेडल दिलाया। देखिए बजरंग पुनिया का फिगर याद रख लीजिएगा, आप लोग से पूछा जा सकता है, ठीक है, याद रख लीजिएगा कि कौन सा मेडल जीता है या कौन खेल से बिलोंग करते हैं, कौन, तो बजरंग पुनिया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा साथियों, तो आपका गोल्ड मेडल, कौन सा, तो गोल्ड मेडल जीत दिलाया, ठीक है, किसने, तो बजरंग पुनिया ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी यहाँ पे पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी यहाँ पे कि राष्ट्रमंडल खेल, देखिए राष्ट्रमंडल खेल या कॉमनवेल्थ गेम, कॉमनवेल्थ गेम को हिंदी में राष्ट्रमंडल खेल बोला जाता है, ठीक है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में किस भारतीय एथलेटिक ने पहला मेडल जीता, पहला मेडल जीता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस देख लीजिएगा, यहाँ पे पूछ रहा है एथलीट, ठीक है, एथलीट, ठीक है, ये अलग कैटेगरी का होता है दोस्तों, याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होगा, तो संकेत महादेव सरगर, ठीक है, याद रख लीजिएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन यहाँ पे पूछ रहा है कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भारत के वेट लिफ्टर लवप्रीत सिंह ने कौन सा पदक जीता है, ठीक है, लवप्रीत सिंह ने, ठीक है, किसमें, तो वेट लिफ्ट वेट लिफ्टर में, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, तो ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है, आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की ओर चलते हैं कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भाग लेने वाली भारत की सबसे कम उम्र की एथलीट कौन बनी, ठीक है, कम उम्र की, ठीक है, भारत से, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रख लीजिएगा अनाहत सिंह, ठीक है, कौन, तो Anahat Singh, option number B. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की ओर चलते हैं कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भारतीय पहलवान मोहित ग्रेवाल ने कौन सा पदक जीता है, कौन सा, मोहित ग्रेवाल ने, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा साथियों, तो याद रख लीजिएगा कांस्य पदक, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की ओर चलते हैं। पूछ रहा है कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भारतीय पहलवान दिव्या काकरान ने कौन सा पदक जीता है, किसने, तो दिव्या काकरान ने, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दिव्या काकरान ने, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, तो याद रख लीजिएगा कांस्य पदक, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की ओर चलते हैं। ठीक है, कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भारत के दीपक पुनिया ने कुश्ती में कौन सा पदक जीता, याद रख लीजिएगा दीपक पुनिया किस खेल से बिलोंग करते हैं, तो कुश्ती से, ठीक है, फिगर देखिए आप लोग से पूछा जा सकता है, ठीक है, दीपक पुनिया ने, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, तो याद रख लीजिएगा आपको स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की मेंस लॉन्ग जंप में मुरली श्री शंकर ने कौन सा पदक जीता है, ठीक है, याद रख लीजिएगा किसने, तो मुरली श्री शंकर ने, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स आपके पास, तो याद रख लीजिएगा option number B silver medal, ठीक है, option number B silver medal जीता, ठीक है, किसने, तो मैन लॉन्ग जंप में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की ओर कि देखिए कॉमनवेल्थ गेम 2022 में टेबल टेनिस में शरद कमल ने कौन सा पदक जीता है, ठीक है, शरद कमल, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ठीक है, तो गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की ओर चलते हैं। पूछ रहा है कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में लक्ष्य सेन बैडमिंटन में कौन सा पदक जीता है, ठीक है, लक्ष्य सेन बैडमिंटन में, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है, तो याद रख लीजिएगा आपका गोल्ड मेडल जीता किसने, लक्ष्य सेन ने, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका करेक्ट है। चलिए ये क्वेश्चन आप लोग के लिए, इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में अंशु मलिक ने महिलाओं के फ्री स्टाइल में कौन सा पदक जीता है, ठीक है, स्वर्ण, रजत, कांस्य या इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। I hope दोस्तों आज का सेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।